कल भारत बनाम अफगानिस्तान के बीच तीसरा ट्वेंटी ट्वेंटी मैच खेला गया, जिसमें रोहित की शानदार सेंचुरी देखने को मिला। रोहित ने इस मैच में 121 रनों की पारी खेली, जिसमें 11 चौके और 8 छक्के शामिल थे। मैच टाई हो गया था, जिसके बाद सुपर ओवर देखने को मिला और सुपर ओवर भी टाई रहा, जिसके बाद दूसरा सुपर ओवर देखने को मिला। भारत ने शानदार जीत हासिल की। इंडिया ने 11 रन बनाए दूसरे सुपर ओवर में। रोहित की बल्लेबाजी से एक छक्का और एक चौका भी शामिल था। गेंदबाजी करने उतरे बिश्नोई, जिन्होंने तीन गेंद में दो विकेट लेके भारत को जीत दिला दिया। इस मैच के मैन ऑफ द मैच रहे Rohit sharma और प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे शिवम दुबे, जिन्होंने पहले दो मैच में दो शानदार अर्धशतक लगाया था। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 212 रन का विशाल स्कोर खड़ा किया। उसके जवाब में अफगानिस्तान ने भी 212 रन ही बनाए। भारत की तरफ से रोहित ने 121 तो अफगानिस्तान की तरफ से गुलाबदीन ने 55 रन की पारी खेली। भारत की तरफ से सुंदर ने तीन ओवर में सिर्फ 18 रन दिए और तीन विकेट लिए, जो भारत की तरफ से सबसे अच्छी गेंदबाजी थी। और अफगानिस्तान की तरफ से फरीद अहमद ने चार ओवर में 20 रन दिए और तीन विकेट लिए।